पिछले वीडियो में हमने स्केलेटल सिस्टम को समझा और उसमें समझा कि 206 हड्डियां कहां-कहां स्थित हैं। आज का वीडियो भी उसी वीडियो का कंटिन्यूशन होने जा रहा है। अगर आपने वो पिछला वीडियो नहीं देखा तो उसको वॉच आउट कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे joints की। तो दोस्तों, जहां पे दो हड्डियां आपस में मिलती हैं उसको हम जॉइंट बोलते हैं। और ये जो जॉइंट होते हैं विभिन्न प्रकार के होते हैं। कुछ joints ऐसे होते हैं जो मूवेबल होते हैं, जो कि मूव हो सकते हैं, और कुछ joints ऐसे होते हैं जो कि इमूवेबल होते हैं, जो कि मूव नहीं हो सकते। जैसे कि खोपड़ी के joints हैं और भी बहुत सारे joints हैं। तो मोटा-मोटा अगर हम समझें तो जो नहीं मूव कर सकते, हिलजुल नहीं सकते, उनको हम इमूवेबल joints बोलेंगे। और जो मूवेबल, जो मूव कर सकते हैं joints, हिलजुल सकते हैं, उनको हम मूवेबल joints बोलेंगे। तो मूवेबल इमूवेबल joints के बारे में ज़्यादा आपको जानने की कोई ज़रूरत नहीं है, या थोड़ा सा मोटा-मोटा आप मूवेबल joints के बारे में समझ लीजिए। तो जो मूवेबल, क्योंकि ज़्यादा बीमारियां जो होती है मूवेबल joints में ही होती हैं, तो हम इस जो चैनल है हमारा, इस पे हम ज़्यादा बीमारियों के ही बारे में बात करेंगे और बीमारियों को जड़ों तक समझेंगे। तो बीमारियों को जड़ों तक समझने के लिए और जड़ों से उनका उन्मूलन करने के लिए जितनी कर एनाटॉमी, जितनी कर फिजियोलॉजी हमें समझने की जरूरत होगी, हम उतनी कर ही मोटे-मोटे तौर पे सारे सिस्टम्स की समझेंगे। और अगर जैसे जब हम पर्टिकुलर उस डिजीज को समझ रहे होंगे तब हम थोड़ा सा एनाटॉमी और फिजियोलॉजी की थोड़ी सी उसकी डिटेल में जाएंगे। परंतु मोटा-मोटा आम आदमी को जो है तो सारी पिक्चर क्लियर होनी चाहिए कि ये 11 सिस्टम्स कैसे कैसे बने हुए हैं। तो जैसे अभी हम बहरहाल बात कर रहे हैं स्केलेटल सिस्टम की, तो इसमें हमने बात करी 206 हड्डियों की। अभी बात कर रहे हैं हम joints की, तो joints में भी दो प्रकार के हो गए, इमूवेबल हो गए, ये मूवेबल हो गए। मूवेबल joints क्या होते हैं? मूवेबल joints जैसे हमने बात करी कि जो मूव कर सकते हैं वो मूवेबल joints हो गए, परंतु उनकी मूवमेंट के हिसाब से, उनकी बेसिक जैसे वो स्ट्रक्चर कैसी है उसके हिसाब से ये joints विभिन्न प्रकार के होते हैं। फॉर एन एग्जांपल, जैसे कुछ joints को Hinge joints बोलते हैं। Hinge जॉइंट मतलब जैसे कब्जा होता है, कब्जा जैसे जोड़ दरवाजे का कब्जा होता है, तो जो उसकी तरह मूवमेंट करते हैं वो Hinge joints हो गए। जैसे हमारा एल्बो जॉइंट है, इसको Hinge जॉइंट बोलते हैं, नी जॉइंट है, इसको Hinge जॉइंट बोलते हैं। वैसे ही जैसे कोई ball and socket type type के joints होते हैं, जैसे उसमें जैसे बाल होगा, एक जैसे बॉल बॉल होगा, जैसे shoulder है हमारा, इसमें ह्यूमरस का बॉल होगा और जैसे शोल्डर गर्डर का जो है तो सॉकेट बनेगा और उसको ball and socket बोल देंगे। वैसे ही बहुत प्रकार के joints हैं, पिवोट जॉइंट, Hinge जॉइंट जो भी है, ठीक है। ये सारे आपको समझने की जरूरत नहीं है आम आदमी होने के नाते, आपको जो है तो बेसिक बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये छोटा छोटा हमने मोटा मोटा बेसिक हमने जान लिया joints के बारे में कि बोन्स जो होती हैं वो joints से जुड़ी होती हैं और जॉइंट दो प्रकार के होते हैं, मूवेबल और इमूवेबल, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो बोन को बोन से जोड़ने वाली स्ट्रक्चर्स होती हैं वो क्या होती हैं। अब जॉइंट तो बना, तो कैसे बना, बोन को बोन से किस चीज़ ने जोड़ा, तो वो जो स्ट्रक्चर्स होती हैं उनको लिगामेंट्स बोलते हैं, लिगामेंट्स बोलते हैं। ये जो होते हैं फाइब्रस स्ट्रक्चर्स होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर होती हैं जो देखो हड्डी को हड्डी से जोड़ सकती हैं और ऊपर से इसको मूव भी करने देंगी। ये जो लिगामेंट्स होते हैं मूवेबल जॉइंट्स में ही होते हैं, ठीक है। और ज़्यादा बात जो है मूवेबल जॉइंट्स की ही करके हमें बीमारियों की दृष्टि से जो है तो फायदा है, बीमारियों को समझने की दृष्टि से जो है तो वो फायदा है। तो ये जो लिगामेंट्स होते हैं दोस्तों, ये विभिन्न प्रकार के होते हैं, विभिन्न साइजेस के होते हैं, अलग-अलग जोड़ों पे अलग-अलग स्ट्रेंथ्स के होते हैं। तो अगर जैसे बात करें इनकी पैथोलॉजी की, चोट की, जैसे कई बार चोट लग जाती है किसी को, कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो कई बार तो हड्डी टूटती है, ठीक है, डॉक्टर के पास आए, एक्सरे हुआ और जो भी है प्लास्टर किया, सबने सीरियसली लिया उस चीज़ को, और जो हड्डी जो है तो जैसे टूटने से पहले थी वैसे हो गई। बहुत से केसेस में क्या होता है, लिगामेंट्स के टेयर्स होते हैं जो कि एक्सरे में नहीं दिखते हैं, ठीक है, और लगता है जी कि कुछ नहीं हुआ है, और इवन पेशेंट के घर वाले पेशेंट तक जो है तो उस प्रॉब्लम को सीरियसली नहीं लेते हैं। अगर मान लिया लिगामेंट पूरा टूट चुका है, तब तो चलो जी कोई मूवमेंट नहीं होगी, तो प्रॉपरली सीरियसली डॉक्टर के पास आएंगे, डॉक्टर भी जो है तो इवन इसके लिए भी प्लास्टर करना पड़ता है तो प्लास्टर करेंगे और वो लिगामेंट जो है तो वो हील हो जाता है, या चाहे सर्जिकल रिपेयर किया जो भी है, ठीक है। परंतु बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि हल्की सी जैसे मोच आती है, हल्की या थोड़ी सी चाहे ज़्यादा मोच, इतना नहीं कि कि, कि आपका लिगामेंट टूट ही गया, ठीक है। तो अगर हल्की सी मोच आती है तो क्या करते हैं, बहुत से लोग सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, पेन किलर खा लेते हैं, और जो पेन, जो गुड पेन हो रही होती है उस, उसको रेस्ट देने के लिए जो होती है, तो देखिए अब जैसे लिगामेंट अगर टूटेगा तो उसको रिपेयर होने के लिए रेस्ट चाहिएगा, चाहिए होगा। तो वह जैसे कि हड्डी टूटती है तो उसको रेस्ट देने के लिए प्लास्टर ही कर देते हैं कि जैसे ऐसे टूटी है, दूर दूर हो गई है, इसको ऐसे अप्रॉक्सीमेट किया, जोड़ा और बाहर से प्लास्टर कर दिया, तो उसको मौका मिल जाता है, तो तब तक वो जुड़ जाती है और डिफॉर्मिटी भी नहीं होती है और पेशेंट ठीक हो जाता है। परंतु इन लिगामेंट के केसेस में बहुत हमने जैसे देखा कि ऐसा नहीं होता है, जैसे थोड़ा सा टीयर हुआ, मोच आई, कई तो इवन डॉक्टर के पास तक नहीं जाते, पेन किलर खा लेते हैं और वो पेन जो है तो लंबे समय तक चलती रहती है। और अगर डॉक्टर के पास आते भी हैं, एक्सरे करवाते भी हैं, तो एक्सरे में वो चीज़ आती नहीं है, डॉक्टर उनको रेस्ट बता देते हैं और डॉक्टर की बात को सीरियसली नहीं लेते। और रेस्ट की इसमें कुल मिला के मेरी इतनी कहानी का इसका यही मतलब है कि लिगामेंट को आप समझिए, ये हड्डी को हड्डी से जोड़ता है और कहीं इसमें स्प्रेन हो जाए तो आपको रेस्ट की है अहमियत यहाँ पे समझनी होगी। पेन किलर्स चलो ठीक है, पेन के लिए आप खा लो, परंतु इसमें रेस्ट आप जरूर करो अगर इसमें कहीं टेयर होता है। अदरवाइज पता क्या होता है कि ये जो है तो लिगामेंट टेयर है तो हमें महीनों तक, सालों तक जो है तो बंदे को कष्ट देता रहता है, और कभी भी जैसे ज़्यादा स्ट्रेन वाला, ज़्यादा स्ट्रेस वाला काम कर लेते हैं तो बार बार पेन होती रहती है, तो एक किस्म का वो नुक्स बन जाता है सारी उम्र के लिए, ठीक है।
वो एक डिफॉर्मिटी का रूप धारण कर लेता है। तो मेरा समझाने का मतलब ये है कि अगर चोट लग जाती है तो उसको डिफॉर्मिटी नहीं बनने देना है, उसको सीरियसली लेना है और 10, 15, 20 दिन, महीना जितना आपके डॉक्टर आपको बताते हैं उतना रेस्ट आपने इस केस में करना है, अगर इसमें कोई स्प्रेन आ जाता है, ठीक है। अब वो लिगामेंट बहुत प्रकार के होते हैं, उनके अलग-अलग नाम है लोकेशन के हिसाब से, वो आपको समझने की जरूरत नहीं है। आप बस ये समझ लीजिए कि लीजिए कि हड्डी को हड्डी से लिगामेंट जोड़ता है और इस लिगामेंट की अगर कोई इंजरी होती है, कोई मोच आती है तो उसको हमने सीरियसली लेना है और उस पर हमने प्रॉपर जो है तो रेस्ट करना है, ठीक है। दोस्तों हड्डी को हड्डी से जोड़ लिया, लिगामेंट ने जोड़ दिया। अब बात करते हैं कि मसल्स को जो है तो हड्डी से कौन चीज़ जोड़ती है। तो दोस्तों वो जो है तो वो tendons जोड़ते हैं, हिंदी में हम इन्हें कंडरा भी बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ये हड्डी ऐसे आगे वाला जो पोर्शन है ये मूव करेगा। तो मसल यहाँ पे, मसल तो जितना करो बल्कि सा पोर्शन होगा वो मसल हो गया, वो उसका काम है कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। परंतु वो जो कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद जो फोर्स होगी वो टेंडन के थ्रू हड्डी तक ट्रांसफर होगी। अब जैसे ये यहाँ पे इतना सा ही मसल है, ठीक है, अब इसने कॉन्ट्रैक्ट किया तो ये यहाँ से टेंडन के थ्रू जो है तो वो फोर्स आगे को जाएगी। अब जैसे मान लिया ये हमारे एक्सटेंसर मसल्स हैं, ठीक है, तो अभी मुट्ठी बंद है, अब हमने मुट्ठी को खोलना है तो एक्सटेंसर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होएंगे और ये जो पावर है इनके थ्रू जो है, जो यहाँ नसें दिख रही हैं, अब देखिए नसों का भी एक अलग फंडा है। अब हम लोग जो है तो इंडियन लोग जो है तो चाहे वेन है, चाहे आर्टरी है, चाहे टेंडन है, चाहे इवन नर्व तक को हम नसें बोलते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, वो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं। वो हम आगे वाले वीडियो में जैसे आप आगे आगे के सिस्टम्स समझते जाएंगे तो आप ये सारा डिफ्रेंशिएट कर पाओगे, पर चलो फिलहाल इनको नसें ही बोल लेते हैं। तो ये जो यहाँ मसल के बाद ये जो दिख, दिख रही है ना आपको रस्सियों की तरह, ये tendons होते हैं। इन tendons, ये tendons भी बहुत स्ट्रांग होते हैं, ये भी फाइब्रस टिश्यू जैसे फाइबर्स होते हैं, लंबे लंबे रेशे होते हैं, उन्हीं के बने होते हैं और बहुत स्ट्रांग होते हैं। जितना स्ट्रांग मसल होता जाएगा उतने स्ट्रांग ये tendons भी होते जाएंगे। वैसा ही लिगामेंट्स का भी होता है, जितना एक्टिविटी, फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा होगी, ज़्यादा इन द सेंस प्रॉपरली ज़्यादा होगी, जैसे स्टेप बाय स्टेप ज़्यादा होगी, और उतने ही उस बंदे के लिगामेंट्स भी स्ट्रांग होंगे। वैसे ही जितने किसी के मसल स्ट्रांग होंगे उतने ही उसके tendons भी स्ट्रांग होंगे। अगर मसल स्ट्रांग हो गया, टेंडन स्ट्रांग नहीं हुआ तो टेंडन टूट जाएगा, ठीक है। तो ये टेंडन का आपने एक और देखिए मेडिकली इसका देखिए, और मैं आपको बताऊं महत्व, आपने देखा होगा कि अगर छोटा सा भी कट लगता है, हमारे पास बहुत सारे केसेस आते हैं, जैसे मान लिया घास काट रहे हैं, ऐसे टक यहाँ पे कट लग जाता है, कट छोटा सा होता है परंतु वो उंगली को सीधी नहीं कर पाता है, तो उसका वो टेंडन कट गया होता है। तो ये टेंडन का महत्व, टेंडन जो है तो मूवमेंट में हेल्प कर, मतलब मसल की जो मूवमेंट, मसल की जो फोर्स जनरेट होगी उससे मूवमेंट जो है तो पर्टिकुलर वो मूवमेंट क्रिएट करने में जो है तो मदद करेगा, ठीक है। तो वो ही कई बार कट जाता है, जैसे कट लग जाता है या कोई चोट लग जाती है तो उसमें बहुत बार जो है तो टेंडन जो है तो रप्चर हो जाता है या पूरा ही कट हो जाता है, तो वहां पे जो है तो सर्जरी करनी पड़ती है, ओपन सर्जरी करनी पड़ती है। तो ये काम हो गया tendons का, तो हमने अब tendons को भी समझ लिया। अब आगे बात करते हैं, अब जैसे हड्डी से हड्डी जुड़ रही है, उसको लिगामेंट्स ने जोड़ दिया, मसल्स भी वहाँ से अलग के आगे वाली हड्डी पे आके टेंडन के थ्रू जुड़ गए, अब मूवमेंट हो रही है। परंतु जहाँ पे अगर मान लिया हड्डी से हड्डी डायरेक्ट जो है तो जोड़ खा लेगी तो वो तो जैसे ही उस पर वियर एंड टीयर होगा तो हड्डी तो घिसना शुरू हो जाएगी, ठीक है। उसमें तो ग्रीस नहीं होगी तो कैसे बात बनेगी। अब जैसे हिंज जॉइंट की हमने बात करी, कब्जों में अगर ग्रीस नहीं होगी तो कैसे वो चीपी करेंगे, और चीपी करते हैं और बहुत जोर उनमें लगता है तो मसल को भी ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी अगर वो ग्रीस नहीं होगी तो, ठीक है। और वहाँ पे वियर एंड टीयर ज़्यादा होगा और जल्दी जो है तो वो जो है तो जॉइंट डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो उसके लिए नेचर ने, भगवान जी ने क्या सिस्टम फिट किया हुआ है कि इसमें जो है तो एक बड़ी स्पेशल वाली जो है तो ग्रीस डाली हुई है। तो वो जो ग्रीस है उसकी जो मतलब जो उसकी फिसलन है वो मान लिया अगर बर्फ़ की सिल्ली हम ऐसे लेते हैं, बड़ी बर्फ़ की सिल्ली, और उसके ऊपर एक बर्फ बड़ी बर्फ़ की सिल्ली और रख देते हैं, फिर उनको ऐसे फिसलाते हैं, कितनी ज़्यादा फिसलन होगी उनमें, तो उस फिसलन से भी पाँच गुना ज़्यादा फिसलन जो होगी तो ये हमें नेचर के द्वारा दिए गए, भगवान जी के द्वारा दिए गए इस कार्टिलेज के अंदर होगी। ये कार्टिलेज देखिए, ये ऊपर से जांघ की, ऊपर से फीमर बोन है, ये नीचे से अपनी टीबिया है। तो देखिए इस फीमर के ऊपर भी जो सफ़ेद रंग का आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, तो ये जो होता है ये कार्टिलेज होता है। तो ये कार्टिलेज ऊपर वाली बोन पे भी होगा, नीचे वाली बोन पे भी होगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा फिसलन भरा होता है और ये जो है तो जॉइंट की प्रॉपर मूवमेंट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और ये जो है तो जैसे मैंने बताया कि आइस ऑन आइस से भी जो है तो फाइव टाइम्स ज़्यादा स्लिपरी होता है। तो बीमारियों की दृष्टि से जो है तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की डेट में सेडेंटरी लाइफस्टाइल के कारण और थोड़ा सा ओवरवेट होने के कारण जो है तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है। घुटनों में बहुत दर्द रहता है, उठते बैठते चलते कई तो घुटना मोड़ तक नहीं पाते हैं। तो वो जो ज़्यादा दिक्कत होती है वो इसी की दिक्कत होती है, कार्टिलेज की दिक्कत होती है। जो ग्रीस हो रही होती है वो पतली पड़ गई होती है, कम हो गई होती है, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा वियर एंड टीयर हो चुका होता है और वो जो है तो गैप कम हो जाता है। अब जैसे हम एक्सरे गैप इसलिए बोलते हैं इसको कि हम जैसे एक्सरे करते हैं तो यहाँ पे ये जो है तो ये गैप दिखता है, क्योंकि उतना जितनी हड्डी डेंस होती है ना पत्थर की तरह, उतना ये नहीं होता, ये थोड़ा सॉफ्ट होता है, ठीक है। तो ये जो होता है तो इसमें कालापन दिखता है। तो जो नॉर्मल बंदा होता है उसमें गैप ज़्यादा होता है, और जो जैसे जिसका ये कार्टिलेज घिस गया होता है उसका वो गैप ऐसे थोड़ा सा कम हो गया रहता है, तो उसमें फिर बोलते हैं जी कि गैप जो है तो आपका कम हो गया। तो यही वो गैप और यही वो ग्रीस होती है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो है तो देखिए जैसे हमने पीछे बात करी कि जिसके मसल स्ट्रांग होंगे उसके लिगामेंट्स भी स्ट्रांग होंगे, उसके जो है तो टेंडन्स भी स्ट्रांग होंगे, और जो फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करता है उसी के तो मसल स्ट्रांग होंगे। तो जो फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करता होगा, प्रॉपरली करता होगा, तो उसके जो है तो कार्टिलेजेस भी स्ट्रांग होंगे उसके कार्ट और और जो बंदा पूरा दिन बैठा रहता है, ऊपर से वेट भी गेन कर रहा है, तो उसके कार्टिलेज, वही फंडा आ गया ना, यूज इट और लूज इट। तो अब जब इसको यूज कम करते हैं तो ये कार्टिलेज भी बहुत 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 नाजुक हो गया होता है। जैसे क्या करते हैं हम लोग, एक तो घुटने का हम पहले हीन योग करेंगे, घुटने का इस्तेमाल हम लोग नहीं करेंगे, पूरा दिन हम लोग बैठे रहेंगे, कंप्यूटर पे बैठे रहेंगे, अपने काम पे बैठे रहेंगे, मतलब कार में बैठे रहेंगे, चलना फिरना बहुत कम है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, घुटने का हीन योग करेंगे। इसकी मूवमेंट देखिए 130 35 डिग्री तक इसकी मूवमेंट हो सकती है घुटने की, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, कुर्सी पे पूरा दिन बैठे रहेंगे, मूवमेंट जो है 90 डिग्री से ज़्यादा होगी नहीं, तो फिर वो जो उसका बाकी की जो उसका एंगल है उस वो यूज नहीं होगा, तो उसमें भी क्या होगा, हीन जो उसका इस्तेमाल होगा, उसका हीन योग होगा। तो हीन योग की वजह से जो है तो लंबे समय तक हीन योग की वजह से जो है तो घुटना कमज़ोर हो जाएगा। फिर हम बीच बीच में कहीं बड़े एक्साइट होके जो है तो ट्रैक कर लेंगे, तो फिर वहाँ पे जो है तो हमारे लिए वो अतियोग हो जाएगा। तो अतियोग की वजह से उसमें वियर एंड टीयर ज़्यादा होगा और हीन योग की वजह से वो सॉफ्ट हो गया हो गया होगा, बिल्कुल सुकुमार। जैसे हमारे हाथ ही होते हैं ना, अब देखिए जैसे एक लेबर वाले के हाथ होंगे और एक जो बंदा काम फिजिकल एक्टिविटी उतनी नहीं करता है तो उसके हाथ बिल्कुल सॉफ्ट हो गए होंगे। तो वैसे ही जैसे जैसे यहाँ पे हाथ सॉफ्ट हो गए होते हैं, वैसे यहाँ पे ये सारी चीज़ें अंदर भी सिस्टम सॉफ्ट हो गया होता है। फिर अगर मान लिया जैसे सॉफ्ट हाथों के साथ हम लोग मान लिया कुछ फिजिकल एक्टिविटी करने लगे या जिम में जाने लगे, तो यहाँ पे छाले आने लग जाते हैं। तो वैसे ही इस जो है तो घुटने के कार्टिलेज में भी हीन इसका योग होने के कारण, लेस यूज होने के कारण ये सॉफ्ट हो गया होता है। और जैसे ही इसका थोड़ा सा इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं या नॉर्मल जैसे ट्रैकिंग कर लेते हैं तो वो जो है तो वियर एंड टीयर उसमें ज़्यादा होता है, क्योंकि उतना स्ट्रांग नहीं हुआ रहता है। तो उसकी वजह से जो है तो ये कम एज में भी फिर घुटने में दर्द होना शुरू हो जाता है और ये कार्टिलेज जो है तो वियर एंड टीयर इसमें हो जाता है। तो ये भी दोस्तों बहुत ज़रूरी समझना था बीमारियों की दृष्टि से। आगे वाले वीडियो में हम मस्कुलर सिस्टम के बारे में बात करेंगे।